नमस्कार, Ather 450x की अपडेटेड मॉडल के लिए सब लोग इंतजार कर रहे थे। आपको जान के खुशी होगी कि आज जनरेशन 3 450x की लॉन्च हो चुकी है। इसमें सबसे बड़ी जो चेंज हुई है वो है उसकी बैटरी। 25% बड़ी बैटरी का इस्तेमाल किया गया है, यानी कि पहले 2.9 किलोवाट आवर की बैटरी थी, आज 3.7 किलोवाट आवर की बैटरी पैक उसमें डाल दी गई है। इससे आपको जो रेंज है वो काफ़ी ज़्यादा मिल रही है। वैसे तो आईडीसी रेंज 146 किलोमीटर्स की है, लेकिन इसकी जो ट्रू रेंज है वो कुछ इस प्रकार की रहने वाली है। इको मोड में आपको मिलेगी 105 किलोमीटर की रेंज, राइड मोड में रहेगी 85 किलोमीटर, स्पोर्ट्स मोड में रहेगी 75 किलोमीटर और वार्प मोड में 65 किलोमीटर की रेंज रहने वाली है। इसके अलावा बैटरी पैक में जो थर्मल मैनेजमेंट है, जो हीट मैनेजमेंट है, वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, जिसके चलते Ather का कहना है कि इसकी बैटरी की जो लाइफ है वो 20% और ज़्यादा बढ़ जाएगी। इसके अलावा आप इसको पूरे दिन वार्प मोड में अगर चलाते हैं, इवन पहाड़ों में ले जाते हैं, दो लोगों को बिठा के लेके जाते हैं, उसके बावजूद ये स्कूटर कभी थर्मल थ्रॉटल नहीं करने वाली है, यानी कि वार्प मोड की जो मैक्सिमम परफॉर्मेंस है वो पूरे टाइम मिलने वाली है। उसके अलावा कंपनी ने यहाँ पे परफॉर्मेंस टायर्स डाले हैं जो कि एमआरएफ के साथ काम करके इन्होंने स्पेशली 450X के लिए बनाई है। ये टायर्स में 22% बेहतर ग्रिप मिलती है पुराने स्कूटर के मुकाबले। उसके अलावा ब्रेकिंग भी और ज्यादा बेहतर हो चुकी है। तीन और नए चेंजेस किए हैं कंपनी ने। पहला तो TPMS, tyre pressure monitoring system, ये एक डिवाइस इन्होंने टायर के अंदर ही फिट की है, जिससे आपको टायर की जो प्रेशर है वो डैशबोर्ड में और एप्लीकेशन में दोनों जगह दिखने वाली है। उसके अलावा जो रियर व्यू मिरर है वो पहले काफ़ी छोटी थी, लेकिन अभी उस मिरर को और थोड़ा बड़ा कर दिया गया है। उसके अलावा रैम जो है उसकी भी साइज को बढ़ा दिया गया है, अभी दुगना कर दिया गया है, जिससे फायदा ये है कि डैशबोर्ड में और सारे फीचर्स आपको मिलने वाले हैं। और उसके अलावा जो टच रिस्पॉन्स है वो भी बेहतर हो गई है। और सबसे बड़ी एक्सेसरी जो ऐड हुई है वो ये है कि लेडीज फुटरेस्ट पहले नहीं थी, सब लोग कंप्लेन करते थे, अभी लेडीज फुटरेस्ट भी इस स्कूटर में इनबिल्ट आने वाली है। ये सभी चेंजेस के साथ Ather 450x Gen 3 कल से उपलब्ध है खरीदने के लिए शोरूम्स में। इसकी कीमत और 7000 के करीब बढ़ चुकी है पुराने वाले मॉडल से। जल्दी आपको राइड रिव्यू भी इसी चैनल में मिलने वाली है, तो सब्सक्राइब जरूर करके रखिए। संकल्प करें, विद्युत चुने।